पीसी सी चीफ कमलाद ये सत्र इस विदार सभा का आखरी सत्र था पांच दिन के लिए गोशत किया गया था सत्र हमें उमीदे थी कि पांच दिनों में हर विशे पर चर्चा करेंगे सिर्फ कुछ घंटे चला सत्र इस थगन प्रस्ताव नहीं मानते चर्चा के लिए तैयार हो पांच दिन के लिए गोशत किया गया था और हमें उमीद थी कि ये पांच दिनों में हर विशे पर चर्चा करेगी कुछ घंटों चला दो दिन भी नहीं चला कल कुछ घंटे चले और आज कुछ घंटे चले मांग क्या थी हमारी मांग थी कि जो आदिवासियों पर त्यार हो जाते यह तो चर्चा के लिए भी त्यार नहीं है यह महाकाल का इतना बड़ा गोटाला उसकी चर्चा के लिए नहीं त्यार आग लगी किती दसारी आग नहीं उस पर चर्चा के लिए त्यार नहीं महंगाई पर भीरोजगारी पर पूरे प्रदेश में अवेवस्त ये किसी चीज पर चर्चा करने को तयार नहीं है ये सदन का सामना तो छोड़िये आज तो हालात हैं कि ये प्रदेश का सामना भी नहीं कर पा रहे हैं बोबाल से बड़ी खबर है दैस समय से पहले विधान सभा की कारेवाई इस्थाकित हो गई और इस पर ग्रमंटरी नरत्तम निश्रा ने न्यूस 18 से कहा कॉंग्रस की विधायकों को बॉन धरने पर जाना था कमलात पहले चले गए थे बाकी विधायकों को भी जाना था इसलिए हंगावा करके सदन की कारेवाई को बाध़त कर रहे थे विपक्ष का रवाया धिंदनिया विधान सभा चनाव वे जनता अब जवाब देगी दिन्धवाण के लिए और बट्वाण की करना चाहिए जब हम जनव मत्विट के मुद्वें नहीं उठाएगे तो जनता इनको माफ कभी नहीं करेंगे लेकिन क्या लग रहा है सच जो मांग पर अड़े हुए थे क्या अधिवाद सी मुद्दे पर चर्चा अरे ना चर्चा कौन रोक रहा था क्यों नहीं की चर्चा आप स्वयम भी तो साक्षी हो ना इसको नुजेक्टिन नहीं है के साक्षी क्यों उन्होंने हल्ले से कौन विद्धाय को लगाते तो सब्रवार के अधिवाद सक्षी करता था क्या मैसे जंटा में जाएंगद लिए तो प्रदेश सरकार के मंत्री उनका कहना है कि कॉंग्रेस के विधाय को धरने में दाना था और इसी वज़े से शो शराबा किया चर्चा से भागने की कोशिश जो है विपक्ष ने की और इसकी निंदा जो है सत्तापक्ष के द्वारा की गई है कैमरा परसन अजेत अवर के साथ अनुड़ाक्षी वास्ताव जीज़े की वह पाथ और इसी पर सथा जानकारी के लिए रंजना दोबे हमारे साथ जुड़ गई है रंजना देगे पांच दन का सत्रु था दो दिन भी डंक से नहीं चल पाया सवाल तो उठना लाजमी है क्यो किता सस्ति हमेशा की तरह ऐसा ही होता है कि अजिए तो बिल्कुल क्योंकि जब भी सत्र हुए है और जितने दिनों की तय हुए है उतने दिनों तक लगातर चला नहीं है और उसी को लेकर जो लगातर विपक्ष है वो पत्र भी लिखता रहा है लेकिन आज जुस तरीके से ये जो पांच दिनों का सत्र था वो सिर्फ दो दिन में ही खत्म हुआ है जबकि दो दिन भी पूरे नहीं हुए है इसको लेकर विपक्ष लगातर जो हमला बर है वो भी हो रहा है और ये आरोप लगा रहा है कि हम सिर्फ आदिवासियों पर हो रहे अत्याचारों को लेकर इस टगन पर चया रहे थी लेकिन जो महिंगाई है बिरुजगारी हैं सत्पुड़ा भबन में जो आग लगी है तमाम जो मुद्दे हैं महिलाओं पर जो अत्याचार हो रहे हैं कम से गम उस पर चर्छा के लिए तो तैयार हो जाते हैं और विपक्ष ने तो ये भी आरोप लगाए कि जुस्तरी के सी ये सत्र अप्ता इस्तगित वा ये पहले से प्रायोजित्ता पहले से सारी कारिक्रम आसरकार के तया थे और इसलिए ये जो सत्र है वो अचानक से इस्तगित क्या गया लेकिन रुटू यहाँ पर सवाल यहीं खड़ा होता है कि से दो दिन में सत्र खट हुआ ऐसे में जनता आपको परिशानिया जरूर होंगी क्योंकि जस्तरीके से जनता जन प्रतिनितियों को चुनकर भेशती है उनके मुद्दों पर चर्था ठीक बहुत-बहुत शुक्री आरंजुना मुपाल से बड़ी खबर के इस वक्त हम बात करते हैं हमेशा